हेलो एवरिवन गुड मॉर्णिंग तो चलिए शुरुवात करते हैं आज का वीडियो और आज के सुभ विचार के साथ आज का जो हमारा विचार है वो है स्वभाव रखना उस धीपक की तरह रखो जो बादसा के महल में भी उतना ही रोसनी देता है जितना किसी गरीब की जो यह रहान हो हर विक्ति के लिए एक ही जैसा अपना व्याहर लगना है किसी के किसी से ज़्यादा इन्स्पायर नहीं हो जाना है बड़े से परभावित नहीं हो जाना है चोटो को ज्यादा नहीं समझना है तो मध्यम वार्ग जो की घौतम बुद्ध का ग्यान था तो उस से क्यूज करना है ठीक है लेट से स्टार्ट पहला जो कोशन है वह धर्म और रित भारत के प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्री विचार को चिनित करते हैं इस संदर्म नुखली कथनों पर विचार करना है कि धर्म क्या होता है तो धर्म वेक्ति के दाइत्म तथा स्व जवाब दही होता है किसी पर्सनल से रिलेटर वो उसका धर्म होता है अकेले आप मिल रहे हो किसी और से अकेले में मिल रहे हो उसके परती आपका विवहार के आसा और चाहिए वही आपका धर्म कहता है ठीक है रीत का कहना का मतलब है रीत जो कि मुल्भूत नैतिक विधान जो श्रिष्टी और उसमें अंतर नहीं सारे तर्त्तों के किरिया कलापों को संचालित करता है तो यह एक नैतिक विधान है ठीक है नैतिक विधान का मतलब है कि आपको बड़ों के साथ वेवहार कैसा होना चाहिए आपके छोटों के साथ वेवहार कैसा होना चाहिए पेड़ और के रीत जो आपका नातिक विधान की बात करती है ठीक है तो यह आपका आईस का प्रिये का कोशन था जो कि इसका आंसर जो है वन एंसी बौथ होगा ठीक है चले नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं मत्र के परसिय रिगें से लिए है लिए मंदल से लिए ठीक है और गायत्री मंत्र के रचण कार जो है वह स्वामित्र virtu लिए नेक्स्ट कोईचन निम्न आस्रमों को कर्मानुशार बदलना है देखिए इसमें से सीच्छा गाहिए जब तक पढ़ाही कर रहे हैं तब तक काई पूर्ण होने के बाद आध विवा हो जाता है फिर गिरहस्त में चला जाता है गिर्हस्ति खत्प हो जाती है तो फिर वानप्रस्त हो जाता है जो कि buy one van laugh उगमन का समय होता था वह पूरवकर की बात है युव it erkl's career की बाथ है ठीक है फिर उसके बाद मिलता है तो मैंने गताए छाड तुरम्ति किस पुस्तक में मिलता है तो यह कहां मिलता है अरे लृओर मुल लिपी क्या है टो तो जीकवेड के मुल लिपी थो इसको वे ध्यान में 550 में यज ब्राहूं ही लीपी विशेम्धित मुझे आता हहां जेम्ज प्रिंसेप जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में ब्रह्म्ही लीपी को सबसे पहले पढ़ने में सब्फलता हर अर्जित की थी अगला कोशन है रिगवेद का सरवाधिक लोप्रिय चंद कौन सा है तो गैत्री मंध्र रिगवेद का दसमें में रचेता कौन है विस्वा मेत्र ठीक है चलिए अगला कोशन है नियुन में से किस संकल रिगवेद पर आधारित है रिगवेद पर आधारित है तो यह रिगवेद पर आधारित है सामवेद का सामवेद में किसके बारे में बात किया जाता है तो यह सामवेद संगीत से रिलेटेड यह बात किया जाता है ठीक है सारे गामा यह सब जो चीजह है तो यह संगीत से रिलेटेड है आपका सामवेध इसको पर अधारित है रिगवेध पर अधारित है अगला कोशन देखते हैं देखे इस इसको देखें यह important question बन जाता है अब का रिगवेद में क्या है प्राथनाएं और शुरूत है ठीक है रिगवेद में प्राथनाएं है शुरूत है भगवान से मांगने की बात किया जाता है एक तरह से कहिए तो क्योंकि गैतरी मंत्र है भगवान को इस वर से connect होने के लिए य दूसरा है यजूर वेद तो बी जो है यजूर वेद यह जो है बात करते हैं वह स्रोत यानि किसमें भी है स्रोत और कर्मकांड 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 का मतलब होता है कि पुजा पाठ में बली कैसे देना है किसका बली देना यह सब चीजों के रिलेटर यहां पे कर्मकांड की बात के जाता है अब साम वेद से हिंट कर सकते हैं साम वेद जो है जो कि संगीत से रिलेटेड है अथर्व वेद है वो वसी करन तंत्र मंत्र से के और वसी करन इंसान को काबू में कैसे करना उससे रिलेटेड बाते करती है ठीक है चले एक फिर समलों रिवाइज कर देलते ह पुरभेद किसे र degenerate कर्म कान कर्म कान से रिएटेब है यजुर वेध सांगीत से संगीत से अथरव वेद जो है वसि क्रन तंत्रंद्र से से रिलेटेड़ है अगले कोशन दखते हुत पुर्वेदिक आर्यों का ध्रम प्रमक्स था तो कौं सा यह प्रकर्ति की पूजा करते थे और य्यक्टि करते थे तो अच्छा धर्म से डिवता कि बात किया जाए अगर वैदिक काल के देवता की बात किया जाए तो जो इंद्र थे वो प्रिदेवता थे इंद्र और ये किस काल में थे रिगवेदिक काल में रिगवेदिक काल हमने देखा था कि जो पंद्रासो से एक हजार का जो समय था उसे रिगवेदिक काल कहते थे तो रिगवेदी काल में आपको मिल जाता है इंद्र की पूजा की जाती थी और उत्तरवेदी काल में जो उत्तरवेदी काल था उस समय की बात किया जाए तो यह पसुपती जो थे उसके बारे में उनकी पूजा की जाती थी पसुपती ठीक है ब्रह्मभा के पुत्र पसुपत ठीक है इसकी पूजा की जाते थे अगला कोश्चन चलते हैं आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उलेख मिलता है आयुर्वेद का उलेख कहां मिलता है तो यह मिलता है अधर्ववेद में आयुर्वेद का उलेख अधर्ववेद में मिलता है ठीक है यह से अधर्म गुए थैर्ओ बली और काम कान्ट जो थैं या जुरुआ था या जुर्वध रिलेटर यां выступ बहुत सारे देवता जैसे कि इंद्र वरून अगनी इन सब देवताओं के चर्चे मिलते हैं रिगवेद काल में ही आपका अठारा पुरान अठारा पुरान की बात किया जाता है उपनिशद है फिर एक सो आठ दस सो अठाइस रिचाएं है एक मिनिट इसको इसको पॉज रखेगा रिचाएं आई का कोशन तो मैं डिटेल लिस्क करूँगा मैत्रिय सहीता का संबंध है यजुर्वेद से तो अभी हम लोग यजुर्वेद को देख रहे थे मैत्रिय का संबंध भी यजुर्वेद से था मैत्रिय का संबंध यजुर्वेद से रिलेटेड है फिर समय एक बार रिवाज करता है यजुर्वेद से रिलेटेड क्या है आ हख silent 15 कोशन देखे खेंं गो त्रवद का सर पर्थम हुआ था परयोगलेपं किसमें क्या गया तो रिग वेद का रिघ्वद में गोत्र का साह जो की सब्द है इसका सर पर्थम पर यो यो कीया गया है को फ глубi का पर यो किया गया है कि तॉरी ये आपको हुटब रिगवेद में, गोत्र सब्द का परियोग रिगवेद में हुआ है, सुरा की हावती का उलेख मिलता है सौत्राणी से, सौत्राणी से मिलता है सुरा के उलेख, रिगवेद के किन मंदलों में वंस का मंत्रन मंदल से नाम से जाना जाता है, रिभेद के किन मंदलों को नदल के नाम सी तो मंदल टोटल कितने हैं मंदल हैके 10 ड्यान कि Current मंदल क सब्सक्राइन धुसक्राइन से सब्सक्राइब को तेटाल कर्द Maori Fごed में नियमन's से किस सिल्प का उलेख नहीं है तो हाथी दात का उतकिर्नन का उलेख नहीं है मिर्तभांड थी बुनाई बढ़ाई यह सभी थी वठाथ ही देदाथ को उतकिर्नन का उलेख नहीं है रिगवेद में सरवाधिक संख्या में मंत्र संबंधित है अगनी से रिगवेद काल में हमने कहा था भी थोड़े देर पहले बात की थी अग संख्या मंत्र संबंदित को किसके प्रोहित विरुप में प्रस्थुत किया गया है यह भारत जो थे उसके ब्रोहित फोटर वह वसिस्थ प्रोहित मुझे पुजा पाथ係 नंगा राज़ा होते थे उनके पुत्र होते थे उनलोगों को सिछा देते थे तो यह कहलाते थे पुरोहित और पुजा, पाठ, कर्म, कांड यह सब चीजे रहते थे पुरोहित वस्मfolg तो यह भरतों के थे ठीक है विश्णु का प्राचिंतम उल्लेक कहां मिलता है तो विश्णु का उल्लेक मिलता है रिगवेद में ही रिगवेद में ही विश्णु का उल्लेक मिलता है परसित दस राज यूद दस राजाओं का उल्लेक कहां मिलता है यह भी दस राजाओं का उ राजा थे 10 जन थे 10 जन जो की राजा थे उनके बीच में यह जुद्वा था जिसमें सिर्फ सुदास जो है विजय हुए थे ठीक है कि सुदास विजय हुए थे 10 राजवा के युद में भरतों का पुरहित कौन था अभी हम लोगों ने देखा थोड़े दिर पहले ही कि भारतों का पुरोहित भारतों का पुरोहित कौन थे वह सिस्ट ठीक है अगला क्वेशन देखते हैं निम्ली में से कौन सा रिगवेदी स्त्रियों के संदरमे में सही नहीं है तो यह रज अस्वला होने के पहले ही उनका विवा हो जाता था ठीक है रज श्वला श्वला जो कोई करिकरम होता था उससे पहले उसका विवा हो जाता था इस चीज़ को याद कर लीजगा निम्ली में से किसके लिए वर्नन है कि उनका रत बक्रे खिचते थे तो यह पूरुष पुषन जोते थे अब ये कौन सा लेक लेना होगा अवेस्ताइक स्थान है जो कि इरान से संबंधित है निमलिखित गरंथों में से प्रमुखता किसमे यग्य देवयों की निर्मान का उलेख मिलता है तो डी सुल्वसुत्र में सुल्वसुत्र सुल्वसुत्र में गरंथों में यग्य वेदिका का निर्मान का थना पेश्टकर किर१े के लगड़ी ओर दूप एगरह डाला जाता था तो यह उंड़्वेदिका का संबंध किस वेद साखा से हैं सामवेद छंद से एब समझ में आ रहा होगा चंदों निशद तो चंद से रिलेटेड़ है चंद किसमें होते हैं गीत संगीत में कविताओं में चंद होते हैं वह सामवेद से रिएटेड होगा ठीक है निमन लिखित में से कौन सावेद गध्य और पद्य दोनों में लिखा हुआ है तो अधर्ववेद में आपका यह वसी करन से रिलेटर यह चीज है अधर्ववेद में अगला कोशन जाते हैं निमन में से कौन सा सबसे प्राचीन वेद तो सबसे प्राचीन वेद जो है रिगवेद है ठीक है तो यह वीग है रिगवेद सबसे प्राचीन वेद रिगवेद को तो नौवा मंडल भी है हम लोग देख रहे थे में नम फंस मंडल केहते थे चैनल य। इसको मिलान करते है रिगवेद, इस्वर महिमा, यजुरवेद, सामवेद, सामवेद से रिलेटेड हो जाएगा, संगीत, ये कूट, डी का फोर, फिर देखते हैं, रिगवेद में, रिगवेद में क्या है, इस्वर महिमा, ठीक है, बी का वन हो जाएगा, इस्वर महिमा, ये संगीत से रिलेटे एक मिनंट चले देखें यहां पर आपका हो जाएगा इस्वर महिमा बी यानिके रिगवेद यह अथरवेद था ए में यहां पर अथरवेद ठीक है तो बी जो यह रिगवेद है वो इस्वर महिमा से रिलेटेड है सामवेद संगीत से रिलेटेड है ठीक है यहां पर बी का सी और यह आफसर मिल रहा है एक अधरवेद अधरवेद और सधी से सम्बंदी थे यह लोग देख रहे हैं अ थर्वेद एक मिनट एक मिनट चले देखते हैं यह नंबर हो जाता है फिर से देख लेते हैं यह है अथरव वेद अथरव वेद हम लोग देख रहे थे अथरव आयुर्वेद से रिलेटेड था ठीक है पॉला हो तो सुधार लेज़ेगा यह जूर्वेद से रिलेटेड नहीं है और हkyo ओधरव रिलेटेड है ठीक है अथरव वेद से रिलेटेड है अयूर्वेद तो इसासर यह होगा वो थ्री हो जाएगा और सनका यजुर्वेद बलिदान और कर्मकान से रिलेटरटी ठीक है यह अंसर इसका जो होगा वो ए नमबर होगा इसका आंसर होगा ए घ्रति सation से जलते हैं यंघ्य संबंधी विधिविदानौं का पदा चलता है यग्य किछ पता चलता है। यूँरवेत में क्या औरहें चंढ़ पूर्णत सों मर्पित है अभी ही देख रहे थे नौवा मंडल जो था हमारा सोम से रिलेटेड था नौवा मंडल ठीक है आपको यह बार-बार रिवाइज होगा तो आपको इस तरह से कोश्च याद रहेंगे वैदिक सभातन प्राचिन प्रचलित लोगप्रिय सासन प्रनालित थी तो वन्स प्रम प्रागत राज तन्त्र था राजा बनता था था यह बन्स प्रागत वैदिक युगिन सभा तो इस लीbor भी मंत्री परिशत थी मंत्री ने सल मुंस थी तो इसमें क्या उते प्रवीत होते मंत्री ने थे जंसरा होती सब्सक्राइब सब्सक्राइबू थी जो इसको अगे झाओ सब्सक्राद सब्द कहां मिलता है तो अस्तूपा मिलता है रिग्वेड में चलिक ए भी क्योशन हमात रही लेटेड अत्भर्वेड में है कि अत्रवेद में अयूर्वेड से रैलेटेड़ा रहा सिक्रान से रिलेटेड़ा भी है किस वैदि गरंध में वर्न सब्दु कमलेख रिगवेद में मिलता ठीक है वर्ण और एक और हम लोग देख रहे थे गोत्र ठीक है ध्यान में रखियेगा गोत्र वर्ण और गोत्र कि दोनों कहां मिलते हैं रिवेद में वर्ण में व्यस्ता से संबंदित पुरुसुक्त मुलता पाया जाता है तो पुरुसुक्त रिवेद से पाया जाता है रि कि चलिए देखते है नेक्ट्स कॉछिस निभलिंति लिखित में से किस वयदिक सुत्र में चार वर्नों के उद्द्गम का उद्ले ज़िए तो इसका जू आंसर होगा वहाँ तो हुगा आपका पुरुस सुक्त है पुरुस सुक्त है इसमें एक ही मसिं एक पर परांहो एक तरह से परम पुरूस की कलपना की गई है जो जिसमें आपका जिसके अंग विभीन शरीर के अंग है वहां से विभीन वर्नों का जन्म हुआ है जैसे आपका मुख से हुआ है ब्राम्हन और भुजा से हुए है शत्रिये फिर आगी है आपका आता है जांक प्रृस असे फिर जो प्र था प्र से सुद्र का मिलता है ठीक है आगे चलता है उसका आणसर क्या होगा ब्लि चार बर्णों का उल्लेख मीले है पूर्श उक्षी से रिग्वेद में ही इसूए ह। रिग्वेद के किन सुत्रों में भारतिय नाटक की अंगूर ववस्था का होना माना जाता है तो समवाद सुक्त में अंकूर ववस्था का होना माना जाता है रिग्वेद में कितने मंडल अभी देख रहे थे हम लोग 10 मंडल है तो रीगवेद में 10 मंडल कोन से मंडल कहते है वंस मंदल किसे कहते है ठीक है चलिये ह। है आपको उसर बता देता हूं नवाँ मंडल नवाँ मंडल सोंसे रिलेटीड़다 मदीर्ह बादीरढ़ कोहीं कहा जाता था तो उससे रिलेटीड़inhaड़ख मंडल 나와 संस्वा मंदल संथ 누가 मत याद कर लां आपका चार्चा शो है वह पुरूष्ष करमिस के चार्चा सांत्वा मंदल में ठीक है और फिर आपका दांस्वा मंडल जो कि रिग वेद से रिलेटेड है नौबा मंडल सोम्र से रिलेटेड है तो इतने सारे आपके पास आगे इसको याद कर लीजिगा अगला कोश्ण चलते है रिग वेद में सुक्तु के विशय में निम्हें से कौन सा कथन सही है उनमे गोलिक सब्दु जैसे कि आर्यवर्त और दचनावर्त का उल्लेख है तो यह इसका आंसर याद कर लिजेगा यह पहला और तीसरे उनमें उल्लेख अधिकांस नेदे गंगा योमना के पश्चिम से बहती है और उनमें हिमवंद और मुल्वंद का उल्लेख मिलता है अगला कोशन देखते हैं सुची वन तथा सुची दो से समलित की जिए और को मिलान करना है ठीक है चलिए देखते हैं रिगवेद है रिगवेद से रिलेटेड क्या होगा तो सांख्याक और ब्राम्हन कूठ है अब्राम्हन से रिलेटेड है सांख्यान वगा माए सांख्यान को रिलेट कया है कि लेकर आप। इसे को सांघू सकते हैं तांडओ मै यान कि यान की आप सांड़ web थे खेलेट है ठीक है और फिर बात करते हैं आपका ये जूर्वेद के सत्तपत्रक्रम्न कि अधर रलेड़ा, Пр Hee गुपत् ब्राम्ध आयुरुवेद चायन इसको है तो में पर्यूंगति के सब्स्मांदित है यह नाथिक विवस्था से थेलेटेड हैं इसाननो सब्सक्कु अभी हमोग सबसे पहला जब क्वोष् STAR की coalition धे अस हम लोग देख रहे हैं नातिक व्यवस्था से रिलेटड कॉन से सब्द है रिच ठीक है रिच इसका अनसर होगा बी गो अ परहन के परसंग में विरिग्वेद में पर्मुक रूप से नाम है तो पढ़ियों का ठीक है वेपारियों का ये वेपारि होते थे अग्रिग्वेध म यजुद जन का अधिकतर किसके साथ युग्म बना है तो तुर्वशू के शार्थ रीवेद में किसी मंडल का पर्थमस्ट प्राय किस देवता के लिए है अगनि के लिए अभिया आ रहा है पर्थम सूक्त फिलेटेल हैराज जय सोययय ययस्ञ समंधित अनुसथानों का वरणर्ण किसमेह यजूर वेद में एकर पॉर्टेडिक कोशन है महुत्पुन के सभी इन्द्स तो ये जुर्वेत है को पॉर्ण है राज्य सुए यग्ये को में ब्रसhti-ॉर्ट सभ्षा कोका अगत == जन कहके जन में मद्र जनक विदे इसका जो आंसर होगा वो होगा डी बिल्कुल जन में जो है वो मद्र से रिलेटेट नहीं है बाकी सब सब्सक्राइब जो राजा थे वो मद्र से नहीं है जन में जो राजा थे वो मद्र से नहीं है चया बेसे घण सब्सक्राजаки कहां के थे i7 चनक विदे अरुसुपति कए ठीक है व्यदि काल में ग्राम का मुख्या ग्राम में ठीक है ग्राम का क्रमानी ग्रिह हैं ढुख्टी जिससे प्लिप्प भी प्लिपटी को क्या का जाता था प्ल depends और他 पिस को भिए मुख्या को मिलता है तो ए रिगवेद में रिगवेद में अध्या का उलेख मिलता है ठीक है तो आज का वीडियो यहीं पर इंड करते हैं अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसको सेर करें धन्यवाद